Anj news media में आपका स्वागत है। आज anj news media के Global Live Show में पधारे हैं मेहमान के रूप में क्षेत्र के जाने माने लीडर काका जी उर्फ उन्हें कहा जाता है और उन्हें जो नाम से लोग जानते हैं उनका नाम है अमर शंकर जी। तो मेरे बीच पधारे हैं और उनके साथ चर्चा में शामिल हैं क्षेत्र के जाने माने समाज सेवी कमला प्रसाद सिंह जी, जो कि विद्वत जन हैं और वो काफी ताल्लुकात रखते हैं तमाम विषयों को सहेजने में। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे हमारे वजीरगंज में जो नगर पंचायत बना है और नगर पंचायत का जो क्षेत्र का जो वार्ड तय किया गया, उन तमाम विषयों में बात करेंगे और जानेंगे उन्हीं की जुबानी। तो आइए चलते हैं, हम लोग बात करते हैं काका जी से कि काका जी क्षेत्र में हैं और जो आप देख रहे हैं नगर पंचायत का जो वार्ड तय हुआ है उसको आप किस नजरिए से देख रहे हैं। काका जी से आइए हम लोग चर्चा लेते हैं। काका जी बताएं।
बोलिए, बोलो।
अशोक जी, इस बार जो वार्ड का परिसीमन तय किया गया और उसका नजरी नक्शा बनाया गया, वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया गया है और हम लोग उसको नज़र से देखे हैं और समझे भी हैं। इस बार का जो वार्ड का परिसीमन बनाया गया है वो जो लोग भी बनाए हैं वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाए हैं और हम लोग इससे आश्वस्त हैं और बहुत ही बढ़िया चौहद्दी दिया गया है। उसका अशोक जी स्थिति था पहले का कि चौहद्दी का जो स्थिति था वो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। इस बार चौहद्दी जो वार्ड के परिसीमन का बनाया गया वो एकदम पारदर्शी कर दिया गया है, जिसमें कि कोई हेजिटेशन नहीं होगा, लोग समझने में कहीं कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं होगा।
हम लोग ये जान रहे थे कि जो क्षेत्र बना है क्या उससे आप संतुष्ट हैं पूरी तरह से?
जी हाँ अशोक जी, हम लोग भी संतुष्ट हैं और जनता के द्वारा जो जवाब आ रहा है वो लोग कह रहे हैं कि एकदम बहुत ही हम लोग संतुष्ट हैं और बहुत बढ़िया तरीके से वार्ड का परिसीमन तय किया गया है। जनता लोग तो यही कह रहे हैं।
तो अभी हम फिर चर्चा लेते हैं, हमारे चर्चा में शामिल है कमला प्रसाद सिंह जी। तो उनसे हम चर्चा लेते हैं कि सर आप अपने नजरिया से इस परिसीमन को किस तरह से देख रहे हैं?
मैंने गहन अध्ययन किया पूरे नगर पंचायत का जो गठन किया है वजीरगंज का, तो यह जो परिसीमन किया गया है वो 2011 के जो जनगणना के आधार पर ही किया गया है। आम लोगों को समझने में थोड़ी भ्रांति हो रही है, वो समझते हैं कि उतना मतदाता है, मतदाता नहीं है, उतनी जनसंख्या है उस वार्ड की जो परिसीमन किया गया उसकी। और मैंने देखा तो गांव का जो अध्ययन किया, टोलों का अध्ययन किया, तो मुझे भी संतुष्टि हुई कि नहीं, पदाधिकारियों ने जो परिसीमन किया है वार्ड का वो बिल्कुल यथेष्ट है और बिल्कुल उचित है।
तो सर 15 वार्ड जो बनाए गए हैं, तो क्या उस 15 वार्ड को आप किस नजरिए से देखते हैं कि यहाँ पे कहीं कोई दिक्कत तो नहीं हुई है, कोई लोगों को समस्या ऐसे तो नहीं होगी, ऐसी बात?
नहीं, उसमें वार्ड के परिसीमन में कहीं कोई भेदभाव नहीं किया गया है, न कोई जाति और न कोई समाज, कोई हर वर्ग के मिला करके जो जैसी आबादी है, जहाँ जिनको सुविधा होगी वार्ड में मतदाताओं को अपने मतदान केंद्र पर जाने के लिए, उसके आधार पर ही बनाया गया है। उसमें कहीं कोई कोताही नहीं की गई है, बिल्कुल संतुष्ट है सब लोग।
जो नजरी नक्शा बना है, नजरी नक्शा जो बना गया है, वो नजरी नक्शा को आप किस नजरिए से देखते हैं?
हाँ,
वो नक्शा जो क्षेत्र का बंटवारा जो हुआ है नजरी नक्शा के अनुसार से।
क्षेत्र का बंटवारा जो हुआ है बिल्कुल सही हुआ है। हाँ, कुछ और क्षेत्र को जोड़ना चाहिए था जो नहीं जुटा है, लेकिन वो भविष्य की बात है। लेकिन अभी जो क्षेत्र का जो नजरिया नक्शा है वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है।
बिल्कुल सही है। तो फिर अभी हम ये जानना भी चाहेंगे कि वजीरगंज का आप भविष्य कहाँ देख रहे हैं ये नगर पंचायत हो जाने से?
हाँ, इसलिए देख रहे हैं कि ये जो नजरिया नक्शा जो बना है नगर पंचायत का, तो नगर पंचायत का गठन किया गया और ये जो क्रिया जब इसका निर्वाचन हो जाएगा, सब लोग निर्वाचित हो जाएंगे, तो अपेक्षित विकास होगा इस क्षेत्र का, वजीरगंज का अपेक्षित विकास होगा। इसकी आवश्यकता थी बहुत पहले ही। जब NP Singh जब नवादा में हम लोग थे उस समय भी उन्होंने एक नक्शा बनाया था जिसमें और गांवों को जोड़ा था, लेकिन अगर दो ही पंचायत को लिया गया है तो नक्शा बहुत ठीक है और मुझे विश्वास है कि इन सब क्षेत्रों का अपेक्षित विकास होगा। अगर अच्छे लोग सभी आगे निर्वाचित हो गए, प्रतिनिधि हमारे अगर कुशल प्रतिनिधि आ गए तो विकास बिल्कुल सही होगा।
बिल्कुल। तो हम आगे की चर्चा लेते हैं काका जी से, जो कि यहाँ के काफी लोकप्रिय लीडर हैं, ये काका जी हैं। और आइए काका जी से हम लोग जानते हैं कि इस क्षेत्र में वो आने का कितना मन बनाए हैं कि अब जो ये नगर पंचायत बना है, नगर पंचायत के डेवलपमेंट के लिए आप भी फाइट करना चाह रहे हैं, ऐसी सुर्खियों में है। तो इस तरह काका जी सामने हैं, तो मैं जानना चाहता हूं कि काका जी आप ये कैसे बताएंगे, किस तरह से आप क्षेत्र में आ रहे हैं, लोगों में जो सुर्खियां हैं, लोग कह रहे हैं काका आ रहे हैं, तो इसे आप किस तरह से डिक्लेयर करेंगे?
अशोक जी, बात ऐसी है कि मैं 2016 में चुनाव लड़ा था, पंचायत चुनाव लड़ा था और जनता के द्वारा मदद करने के बाद मैं जीत को हासिल किया। किसी कारणवश सर्टिफिकेट मुझे नहीं मिल सका और उसमें मुझे कोई कष्ट नहीं हुआ और न किसी परेशानी का सामना करना पड़ा। मैं स्वतः अपना उम्मीदवारी वापस लेकर और जनता के सेवा में लगा रहा। लमसम 6 साल होने जा रहा है। अब नगर पंचायत चुनाव की घोषणा होने वाला है, क्योंकि अभी अधिसूचना जारी हुआ नहीं है, परिसीमन बन गया है और बात ऐसा है कि जनता में अथी आ गया है, न्यूज आया है कि भाई काका जी 2016 में आपने चुनाव लड़ा था और जीत भी गया था, किसी कारणवश आपको सर्टिफिकेट नहीं मिल सका, इस बार आपको चुनाव लड़ना है। तो मैंने जनता के बीच आवाज जब आया कि भाई आप चुनाव बिल्कुल लड़िए और हम लोग एकदम आपके साथ हैं। तो मैंने कहा कि देखिए भाई, जनता का सेवा तो मैं 5 साल से कर ही रहा हूं, जनता के बीच हूं। चूंकि मेरा कर्तव्य अशोक जी है कि मैं बेरोजगार आदमी नहीं हूं, मेरे पास रोजगार का कमी नहीं है और सेवा के बदौलत ही मैं विकास का दर को 13 वर्षों में मैं अपनी विकास के दर को इस कदर बढ़ाया जो कि वजीरगंज प्रखंड में मुझे लोकप्रियता काफी हासिल हुआ। केवल मैं जानता हूं कि सेवा करने से ही मिला है। हम भी किसी के मदद से आगे बढ़े हैं और हम जनता की मदद को समझते हैं, जनता की मदद को कर रहे हैं। तो जनता लोग ने जब आवाज लगाया तो मैं कहा कि निश्चित जब आप लोग का मंशा है तो नगर पंचायत का चुनाव मैं बेशक लड़ूंगा और आप लोग जिस तरीके से कहिए मैं सेवा करने के लिए आपके पास तत्पर हूं। चूंकि अशोक जी स्थिति ऐसा था कि उस समय पंचायत, दोनों पंचायत, पुनामा पंचायत और दक्षिण गांव पंचायत, पंचायत हुआ करता था। अब तो परिवेश ऐसा बन गया है कि वजीरगंज नगर पंचायत हो गया है।
मेरा कार्य क्षेत्र दक्षिण गांव पंचायत हुआ करता था और राजनीतिक क्षेत्र पुनामा पंचायत हुआ करता था। राजनीतिक क्षेत्र में मैं सफल था पुनामा पंचायत में, और कार्य क्षेत्र मेरा दक्षिण गांव पंचायत में था। तो जनता लोग दक्षिण गांव पंचायत का भी उतने ही लोग लोकप्रिय दृष्टिकोण से देख रहे हैं कि नहीं, आप आइएगा तो यहाँ का वजीरगंज प्रखंड का कुछ अलग भाव रहेगा और दूसरे कोई इस नगर पंचायत का सेवा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप में कभी भेदभाव नहीं देखा गया। आप जो भी चुनाव 16 में लड़े, हार जानी एक अलग बात थी, हराया गया है आपको, नहीं तो जातिगत चुनाव आप नहीं लड़े कि केवल भूमिहार जाति से आप आते हैं और आप केवल भूमिहार का वोट मिला, मुझे समूचे समुदाय का वोट मिला और आज भी स्नेह समूचे संप्रदाय का है मेरे पास। यादव हों, दलित हों, महादलित हों, जिस जाति के लोग हों, मुस्लिम हों, सब लोग मान रहे हैं। सब लोग का कहना है कि आप बेहिचक चुनाव मैदान में आइए और हम लोग आपके साथ हैं। और तब मैं वचन दिया कि चलिए आप लोग का आशीर्वाद मिलेगा और सहयोग तो आप लोग करने के लिए तैयार हैं। मैं आप लोग की सेवा का भावना को समझते हुए मैं चुनावी मैदान में एकदम बेशक आ रहा हूं।
यानी बिल्कुल जनता की आवाज को आप बिल्कुल सामने से सामना करने के लिए आ रहे हैं, यानी चुनावी मैदान में अपना भाग आजमाने के लिए जनता की आवाज के साथ आ रहे हैं।
हाँ, एकदम जनता लोग कह रहा है कि अभी आप एकदम आपके समग्र दूसरा कोई कैंडिडेट नहीं है। आप अगर चुनाव मैदान में आ रहे हैं तब बेहिचक आइए और आपकी जीत सुनिश्चित है।
बिल्कुल, यानी ये जनता की आवाज है, जनता जनार्दन की आवाज।
जनता की आवाज है, जनता की आवाज है अशोक जी, कि चूंकि आपके पास भेदभाव नहीं है और सेवा भाव है, इसलिए आप आइए। और मैं तो आप लोग से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि media कर्मी, जनता, सब लोग आशीर्वाद दे और जैसे कि वोट दे कर करके जनता की सेवा का।
तो आगे की मैं ये चलूंगा कि जनता जनार्दन की आवाज लेकर साथ साथ उनके आप भी रास्ते में आ रहे हैं और चुनावी राह को आपको जनता जनार्दन आसान बनाने के लिए भी चल चुके हैं। ऐसे भी सुर्खियां हैं कि यदि काका हैं तो राह आसान है, ये भी लोग कह रहे हैं।
जी
तो शायद यही बात है कि जनता जनार्दन की इतनी उम्मीद है काका से कि काका आदि हैं तो राह आसान है।
तो शायद वजीरगंज में जो नगर पंचायत की जो लड़ाई होगी, चुनावी लड़ाई होगी, उसमें शायद काका की जो राह होगी वो बिल्कुल आसान होगी, क्योंकि जनता जनार्दन की आवाज से काका चुनावी क्षेत्र में आ रहे हैं और नगर पंचायत में रहेंगे। तो हम ये जानना चाहते हैं काका, आप किस तरह से मन बनाए कि आने वाले वक्त में हम क्षेत्र में आएंगे और किस तरह से क्षेत्र में हम घूमेंगे करेंगे, क्या क्या करने का मन बनाए हैं आप?
अशोक जी, बात ऐसा है कि जब मैं चुनाव लड़ूंगा और मुझे लोग लड़ाकर वजीरगंज नगर पंचायत का अध्यक्ष बना देंगे तो मेरा कार्य रूप लोग जानते हैं, जनता लोग जानता है। क्योंकि मैं मध्यम वर्गीय परिवार से था और मैं अपना बिजनेस धंधा ऐसे तीव्र गति से बढ़ाया। कर्म ही पूजा जो है सो हम कर करके दिखाए। कर्म ऐसा किया गया जो कि विकास का दर दिन दूना रात चौगुना बढ़ा। मैं जब वजीरगंज नगर पंचायत अध्यक्ष की राह पकड़ूंगा तो जनता की भावना को समझूंगा कि कष्ट कहाँ है, जनता लोग को कैसे मदद किया जाए जो कि नगर पंचायत में किसी तरह का परेशानी नहीं हो, चाहे वो जिस क्षेत्र में हो। नल जल का जो क्षेत्र अभी चल रहा है, अभी देखिए सवाल है कि 1 नंबर पुनामा वार्ड में पानी का किल्लत था। मैं वहाँ ओवरसियर आए हुए थे कि काका जी 1 नंबर में पानी का दिक्कत है आज के दिन। अभी मैं वहीं से आ रहा हूँ। वहाँ बोरिंग का कार्यक्रम, बोरिंग में पानी नहीं था और बोरिंग का पॉइंट दिखवा करके कि ओवरसियर साहब बोरिंग में पानी यहाँ पर हो जाएगा, तब यहाँ पर 1 नंबर वार्ड में पानी का दिक्कत नहीं होगा। 6 नंबर वार्ड दक्षिण गांव का अभी बोरिंग आपके पास कॉलेज के पास हो रहा है। ओवरसियर साहब से बात हुआ कि देखिए किसी तरह से नल जल को ऐसा ठीक कर दिया जाए जिसमें मेरे नगर पंचायत को पानी का दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। रास्ता की बात, शांति की बात आता है। हम लोग चाहेंगे कि जनता बिल्कुल हमारा शांति व्यवस्था में रहे और मान प्रतिष्ठा उनका बरकरार रहे, कोई हो हल्ला हंगामा हमारे नगर पंचायत में नहीं हो। आज जो उम्मीद से जनता मुझे बुला रही है, इसके पीछे रीजन है कि मैं ऐसे प्रत्याशी से आता हूं कि आज तक मेरी आवाज को उग्र रूप में जनता लोग नहीं देखा है। जनता लोग का है कि नहीं, आप सबकी भाव को समझते हैं और सबका मदद करते हैं, गरीब हो चाहे अमीर, 100% जो अधिकार रहेगा मैं उनके समक्ष रखूंगा, पहुंचाऊंगा, उसमें कहीं गलत साबित नहीं रहूंगा।
यानी उसका तो जीता जाता उदाहरण अभी है कि अभी से आप सक्रिय हैं, आप पानी की व्यवस्था कर रहे हैं, सुविधाएं दे रहे हैं, इन तमाम चीजों के लिए आप अभी से ही लगे हैं, सक्रिय हैं।
हाँ हाँ
डेवलपमेंट की बात हो उसके लिए हैं, क्षेत्र में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है इस बात को लेकर अभी आप क्षेत्र में घूम रहे हैं।
जी।
तो इस पर हम लोग बात ले लेते हैं। हमारे बहुत सीनियर हैं कमला बाबू और यहाँ क्षेत्र बैठे हुए हैं चर्चा में। हम ये जानना चाहेंगे कि यहाँ जो डेवलपमेंट की बात होगी, अभी कहीं कहीं जो नए नए वार्ड बनाए गए हैं नगर पंचायत का, तो वहाँ क्या क्या समस्या है?
देखिए, इनका जीवन बहुत मुसीबत से बीता है। ये बाल काल में अनाथ हो गए थे, इनकी माँ ने लालन पालन किया, विधवा थी। और कहा जाता है कि स्वनिर्मित व्यक्ति है, सेल्फ मेड व्यक्ति है। बहुत बहुत छोटी औकात से आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। और ग्राम पंचायत चुनाव के पहले भी मैंने देखा अमर शंकर उर्फ काका जी के नाम से जो विख्यात हैं कि कई टोलों में तो काफ़ी विकास किया था, बिना कोई सरकारी पैसा लिए भी, कोई बिना फंड के भी बहुत से काम इन्होंने किया था। तो उस विकास के प्रति इनकी भावना बहुत अच्छी है और गरीबों के कठिनाइयों को समझते भी हैं। और इन खूबी है कि कोई जात पात की भावना नहीं, कोई वर्गवाद नहीं है, सबों को साथ लेकर चलते हैं। जैसे मोदी का है सबका साथ सबका विकास, तो वही सिद्धांत को लेकर चल रहे हैं। और वजीरगंज में समस्याएं तो अभी हैं बहुत सी, उन समस्याओं के प्रति सजग है। और मुझे उम्मीद है कि जब नगर पंचायत के अध्यक्ष होंगे तो जहाँ तक जो सरकार से जो आर्थिक जो सहायता आएगी, जो आर्थिक जो योजनाएं आएगी, जो आवंटन मिलेगा, उसमें कहीं कोई काम बिल्कुल ईमानदारी से करने में कोई कोताही नहीं करेंगे। बिल्कुल ईमानदारी से काम होगा और जहाँ जो जरूरी है वहीं होगा। कोई भावना से ग्रसित नहीं रहेंगे कि ये भूमिहार है, यादव है, यह है, वह है। कहा है कि इसलिए कि इनका सपोर्ट हर वर्ग से मिला था तबर भी, और अबर भी उम्मीद है कि हर वर्ग से मिलेगा और सफलता भी इन्हें मिलेगी। ऐसी चर्चा है, आम लोगों जो सुनते हैं, ये सुर्खियों में है। काका जी चेयरमैन पद के उम्मीदवार के सुर्खियों में है और सब इनसे बहुत अपेक्षा रखे हुए हैं कि काका जी वो आएंगे तो वजीरगंज नगर पंचायत का अपेक्षित विकास होगा।
बिल्कुल, तो लोगों की अपेक्षा है, जनता जनार्दन की अपेक्षा है कि काका आएंगे तो नगर पंचायत का जो है नजरिया बदल जाएगा और यहाँ का डेवलपमेंट जो है वो चकाचक हो जाएगा। तो हम यहाँ चर्चा लेते हैं कि सर किस तरह से आप नगर पंचायत को डेवलप करना किए हैं, तैयारी किए हैं या मन बनाए हैं ऐसा नगर पंचायत पूरी?
अशोक जी देखिए, नगर पंचायत का गठन तो मेरे यहाँ हो गया, अभी प्रारूप चल रहा है, हल्का प्रारूप है सफाई का, जो कि वजीरगंज में साफ सफाई चल रहा है। मेरे चुनाव हो जाने के बाद
शौचालय का
जब भी सबसे पहला व्यवस्था जो है कि आपका नगर एकदम नीट एंड क्लीन होना चाहिए, जो कि पंचायत का सबसे पहला प्रारूप है कि साफ सुथरा, स्वच्छ भारत, स्वच्छ बिहार, स्वच्छ नगर पंचायत की व्यवस्था जो रहेगा। हम लोग अपने स्तर से एकदम स्वच्छ नगर पंचायत वजीरगंज को रखने का काम करेंगे। दूसरी बात है कि जो भारत सरकार की योजना और बिहार सरकार की योजना शौचालय का जो चल रहा था, अभी नगर पंचायत उसमें हमारा सक्सेस नहीं किया है। हम लोग का जो नया नगर पंचायत का गठन करने के बाद उम्मीदवारी आ जाएगा और अध्यक्ष पद का ग्रहण कर लिया जाएगा, तो उसमें शौचालय का एकदम खूब बढ़िया तरीके से विधि व्यवस्था किया जाएगा, जिसमें कि गंदगी हमारे नगर पंचायत में नहीं हो। तीसरी बात है, उसमें आता है कि मतलब यहाँ लाइटिंग का, आपके यहाँ प्रकार लाइट संबंधी बिजली बल्ब कहिए, लाइट कहिए, सोलर लाइट कहिए, अभी तो अब सोलर लाइट भी लग रहा है।
प्रकाश
सोलर लाइट का प्रबंध आपके नगर पंचायत में है। नगर पंचायत का समूचा सोलर का विधि व्यवस्था लागू होना है। उसमें इस सब मुद्दा जो है, इन सब मुद्दों पर जो कार्य किया जाएगा बिल्कुल ईमानदारी के तहत किया जाएगा। क्योंकि मेरी छवि को कमला दा ने कहा कि ये बिल्कुल ही कर्तव्यनिष्ठ ईमानदार थे। शायद मैं अपने मुंह से अपना बड़ाई नहीं कर सकता हूं, लेकिन लोग जानते हैं कि मेरे ऊपर एक दाग नहीं है और मैं निष्पक्ष और स्वच्छ रूप में कार्य करता रहा हूं। जो भी कार्य किया अभी तक के 45 वर्ष के उम्र में, मैं साफ सुथरा काम किया और जनता इसलिए मुझे बुला रही है, मौका दे रही है।
मौका दे रहे हैं,
तीन चीज तो हुआ, चौथा चीज हो गया कि हम लोग में जो भेदभाव है, वजीरगंज नगर पंचायत और तमाम जगह की स्थिति को अशोक जी हम लोग देखते हैं। हम लोग हिंदू और मुस्लिम एकदम भाई की तरह रहते हैं। मैं चाहूंगा कि ये भाईचारा मेरा एकदम कायम रहे और हम लोग दोनों, चाहे वो जिस वर्ग से हों, दलित हों, महादलित हों, जिस संप्रदाय से हों, मेरा सद्भावना रहेगा कि मैं उनकी मान प्रतिष्ठा कायम करते हुए आपसी सहमति से दोनों में सब लोग मिलजुल करके रहें, शांति बरकरार रहे। और जिस क्षेत्र में जैसा विकास की जरूरत रहेगा मैं उस क्षेत्र में वैसा विकास करने का कार्य करूंगा, किसी का अनदेखी नहीं करूंगा। सबसे पहला चीज होता है आदमी के पास अपना स्वाभिमान, जो कि हर एक आदमी का जैसा भी स्वाभिमान, जिस व्यक्ति का जैसा भी स्वाभिमान रहेगा, मैं उनका कदर करूंगा और उसका निर्वहन करूंगा।
तो इस विषय में हम आगे थोड़ा जानना चाहेंगे। कमला सर हैं तो कमला सर से हम ये जानना चाहेंगे कि क्षेत्र तो बन गया, लेकिन क्षेत्र बन गया इसका डेवलपमेंट किस तरह से होगा? जो लोग समझ रहे हैं कि कहीं पर कोई त्रुटि तो नहीं है जिसके वजह से वहां पर डेवलपमेंट नहीं हो सके। जो बाढ़ बनाए गए हैं वहां तो त्रुटि नहीं रह गई कि वो बाढ़ में जो काम होना चाहिए था वो कब होगा?
देखिए, अमर शंकर उर्फ काका जी ने कुछ समस्याओं की चर्चा की। वो समस्याएं सचमुच में है। जब नगर पंचायत हो जाएगा तो सबसे पहले यहाँ वजीरगंज बाजार में शौचालय की कमी है। एक अच्छा बस पड़ाव की आवश्यकता होगी। हर व्यक्ति को शुद्ध जल मिले, नल जल योजना सफलतापूर्वक संचालित हो। और छोटे छोटे विवाद होते हैं गांव और कस्बों में, कहीं गली का, कहीं रास्ता का, तो मैं समझता हूं कि काका जी में क्षमता है कि उन विवादों का भी निपटारा होगा। और मेरा विश्वास है आवंटित राशि जो होगी विकास के लिए, उसमें 100% अगर प्रशासनिक पदाधिकारियों का अगर अपेक्षित सहयोग मिला और जनता का अगर सहयोग मिला तो 100% राशि विकास पर खर्च होगी और वजीरगंज एक चकाचक बाजार देखने को मिलेगा। मुझे पूरी आशा है।
जहाँ तक प्रकाश की बात है, अभी तो वजीरगंज सब ग्रिड स्टेशन बन जाने के बाद 24 घंटा में लगभग 23 घंटा बिजली मिल रही है, अभी कोई कोई कमी नहीं है। लेकिन आने वाला समय में हो सकता है बिजली अधिक महंगी हो, क्योंकि इसका उत्पादन में काफ़ी खर्च पड़ता है। तो अभी सोलर सिस्टम का जो विकास हुआ है, तो सोलर पद्धति से भी प्रकाशित करने का बाजार गांव के लिए फंडिंग होगा और उस फंड का उपयोग कर गांव और बाजार को पूरे नगर पंचायत के अंदर प्रकाशित कर देंगे। मुझे पूरा पूरा
तो मैं ये जानना चाहूंगा यहाँ पे सर कि नगर पंचायत को तय किया गया है वो कितना इलाका है, यहाँ से लेकर के वहां तक की कितनी दूरी, यानी कितनी दूरी पे फैला हुआ हो, फैलाव इसकी क्या होगा नगर पंचायत का? नगर पंचायत में आपका दो पंचायत हो गया, तो ये दो पंचायत कितनी दूरी में फैला हुआ है नगर पंचायत जो होगा, ये 15 वार्ड जो बनाए गए हैं।
उत्तर से दक्षिण 3 किलोमीटर
स्थिति ऐसा है अशोक जी कि आपका डिस्टेंस दोनों पंचायत का लमसम 4 किलोमीटर का है। उत्तर से दक्षिण भी 4 किलोमीटर के लमसम पड़ेगा और पूरब से पश्चिम भी 4 किलोमीटर का दायरा है, जो कि बड़ा ही बेहतरीन तरीके से दोनों पंचायत को लिया कि कुछ लोग अगल बगल का भी था, लोग का मन था कुछ पूरा आ जाए, कुछ कारीसोभा आ जाए, कुछ एरू के लोग भी कह रहे थे, लेकिन सही ढंग से नहीं प्रारूप तैयार हुआ या दावा आपत्ति नहीं दिया गया तो कुछ त्रुटि आने के बाद उन लोगों को नहीं इसमें शामिल किया गया।
दक्षिण।
लेकिन प्रयास जारी है और हम लोग भी चाहेंगे कि उन लोग को भी इसमें सहभागिता हो और रहे, ताकि एक समृद्ध नगर पंचायत की व्यवस्था हो और काम करने में आसान रहेगा। अभी प्रॉब्लम देखिए, बाजार में गतिविधि पहले बहुत खराब था। गतिविधि इस मामले में खराब था कि रोड एक हुआ करता था, अब सरकार के माध्यम से बाईपास निकल गया। बाईपास निकल गया तब प्रॉब्लम क्रिएट जो होता था जाम का, उस पर काबू पा लिया गया है। अब है कि फुटपाथ जो है सब्जी बेचने वाले को सरकार के माध्यम से बराबर रिपोर्ट आ रहा है कि सब्जी मंडी तैयार किया जाए, जो कि अभी पदाधिकारी लोग चाहे लीडर लोग जो भी आज तक थे, इन्होंने अनदेखी किया। सब्जी मंडी की व्यवस्था सब्जी बेचने वाले के साथ नहीं किया गया, इसमें जहां का तहां सब्जी बेचा जा रहा है। दोनों नगर पंचायत में पुनामा का है तो पुनामा के लोग उधर बेच रहे हैं, दक्षिण गांव के लोग हैं तो दक्षिण गांव के लोग इधर बेच रहे हैं। सरकार को भी फायदा होगा और शांति से मार्केट भी बनेगा।
बिल्कुल।
यही सब विधि व्यवस्था है। और नगर में जो है बहुत सारा कार्य तो हुआ है, लेकिन बहुत सारा कार्य ठप पड़ा हुआ है। नाली है, गली है, सब एकदम नगर शहर तो बन गया, लेकिन ये सब प्रॉब्लम आपके वजीरगंज बाजार में है। नाली और गली का प्रॉब्लम है, इसको नगर पंचायत के द्वारा निष्पक्ष भाव से और बेहतरीन तरीके से ईमानदारी पूर्वक 100% इसे रखा जाएगा और कार्य किया जाएगा।
यदि यह देखा जाए कि हमारा वजीरगंज जो है अब नगर पंचायत बन रहा है, जिसमें पुनाव पंचायत जुड़ा हुआ है और दक्षिण गांव पंचायत है।
ये
तो ये दो पंचायत जो जुड़ा हुआ है, उन ग्रामीणों का क्या राय है इस पे? क्या आप घूमते हैं क्षेत्र में कि काका जी वह इसे नगर पंचायत का एक भविष्य है कि यहाँ के लीडर होंगे और उनके हाथों में डेवलपमेंट का कार्य होगा ऐसा, तो क्या उन लोग क्या नजरिया है ग्रामीणों की नगर पंचायत बना है इसमें?
सब खुश।
नगर पंचायत बनने के बाद लोगों में काफी खुशी हुई कि हम लोग शहरीकरण में आ गए, जिसमें कि कहीं सबसे पहले अंधेला नहीं रहेगा और जो लोगों को अपनी नाली खुद साफ करना पड़ रहा था वो सरकार के माध्यम से साफ किया जाएगा, नगर पंचायत के माध्यम से साफ किया जाएगा। बच्चों को खेलने के लिए, महिला लोग को टहलने के लिए पार्क नहीं था, आपके नगर पंचायत में पार्क की व्यवस्था है। टहलने के लिए, वृद्ध जनों को बैठने के लिए, घूमने के लिए एक स्वच्छ पार्क, साफ सुथरा सड़क, साफ सुथरा नाली और साफ सुथरा सड़क की व्यवस्था आपके नगर पंचायत में किया जाएगा, जिसमें लोगों का कहना है कि हम लोग काफी आनंदित रहेंगे, परेशानी नहीं रहेगा, स्वच्छ तरीके से रहेंगे, जिससे रोग मुक्त रहेंगे और हम लोग का जीवन बहुत ही आसान और सरल हो जाएगा।
अच्छा, मैं अब आता हूँ काका जी, आप पे जो लोगों की नजरिया है वो एक लीडर के रूप में है, क्योंकि नगर पंचायत का लीडर आप को लोग समझ रहे हैं लोग। तो काका यदि आप जाते हैं लोगों के पास तो क्या सुनाई पड़ता है, क्या लोग सोचते हैं?
अशोक जी देखिए, सोचते हैं
यानी नया जो बना है और वहां पे काका जी की छवि है, तो इस छवि पे क्या पड़ता है?
काका जी से इसलिए बात लोग करते हैं कि आज मैं जो कार्य किया, चाहे वो ब्लॉक पदाधिकारी के पास गया, थाना में गया, लोगों की बात को लेकर तना हम लोग पैसे की बात किसी से किया और न दलाली का किया, न फेर बदल की बात किया। लोगों की भावना को किसी तरह से रखकर उनकी शांति व्यवस्था को निर्वहन किया। और चाह रहे हैं लोग कि हम लोग आएंगे तब थाना ब्लॉक जो भी काम रहेगा लोगों के बीच रात दिन सजग होकर के और हमारे साथ कदम से कदम मिला करके चलेंगे, परिवार जैसा चलेंगे, न कि उम्मीदवार जैसा रहेंगे। एक पारिवारिक रिश्ता जनता के बीच रहेगा और उसमें लोग सच सोच रहे हैं कि आप ही इस पारिवारिक रिश्ता को ठीक रख सकते हैं, अन्यथा इसमें पारिवारिक रिश्ता रखने के लिए एक लीडर और जनता में संबंध अगर परिवार का बन जाता है तो जीवन अशोक जी बहुत सरल हो जाता है और वो जीवन जीने का अलग आनंद बनता है जो कि आज लोगों के पास नहीं है।
लेकिन मेरा कहना है कि यहाँ तो चुनौती भी आ जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग आएंगे, तो उन चुनौतियों को आप किस तरह से सामना करेंगे?
देखिए, चुनौती बचपन से मैं ले रहा हूं। हमारे कमला बाबू ने कहा कि बचपन में इनके फादर एक्सपायर कर गए, माँ विधवा थी और बहुत ही कष्ट से मैं अपने जीवन को जिया, कर्म पर विश्वास किया और इसी सब बहुत सारा विडंबना आया जिसको झेलते हुए मैं आगे बढ़ा और आज इस मुकाम पर पहुंचा हूं कि जनता लोग समझ रही है कि जब ये आदमी खुद का विकास बहुत निम्न स्तर से बहुत ऊंचे स्तर तक जा सकता है तो वजीरगंज का विकास किस ऊंचाई तक ले जाएगा, ये हम लोग को सोचना नहीं है। और इस भाव से जनता लोग कह रही है,
यानी चुनौतियों को बेपरवाह किए हुए है।
चुनौती को कुछ समझना ही नहीं है। चुनौती जनता लोग कह रहे हैं कि कोई चुनौती नहीं है और कार्य और कर्म ही चुनौती है। आप कर्म कीजिएगा, चुनौती और बाधा तो आता ही नहीं। मैं अपना सोच बतला रहा हूं अशोक जी।
कि रात में जो सोचता हूं भगवत कृपा है, वो सुबह में होता है। ऐसा मेरा सोच है, ऐसी भगवान का मदद हुआ है और इसी सब सोच के साथ मैं जनता की सेवा के लिए तैयार हूं कि जो जनता मेरे पास आएगा, जिस टाइम आएगा, रात आए तो दिन आए तो मैं उसकी सेवा को भरसक प्रयास कर उनको संतुष्ट करूंगा। मेरी कोई चुनौती कैसा ही क्यों न आ जाए।
तो हम लोग चर्चा को अब आखिरी पड़ाव की ओर ले चलते हैं। लोग जानते हैं हमारे वरिष्ठ बैठे हुए हैं यहाँ पे कमला प्रसाद सिंह जी, और हम चलते चलते जाना चाहेंगे कि क्या आप टिप्स देना चाहेंगे कि जो जनता जनार्दन यहाँ का है, यहाँ जो नगर पंचायत बने हैं उसके लिए क्या आप टिप्स देना चाहेंगे उन्हें, किस तरह से उन्हें कोई संदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से इसका हो। इसी बीच में काका हैं, तो वो काका भी क्षेत्र में आने वाले हैं, भाग्य को आजमाने के लिए आ रहे हैं। वो कहते हैं कि चुनौतियां चाहे लाख कुछ भी हो, लेकिन काका चुनौतियों से नहीं डरते, कोई चुनौतियों का सामना करते हुए ही आगे बढ़े हैं। तो इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये प्रजातंत्र है और प्रजातंत्र के अंतर्गत हर व्यक्ति को मत देने का, चुनाव लड़ने का अधिकार है। मैं अपेक्षा रखता हूं काका जी से कि विजयी होंगे, विजयी हों और समर्पित भाव से वजीरगंज का विकास करें। कुछ बातों से मैं कुछ भिन्नता भी, मेरा विचार कुछ भिन्न भी है। जैसे इन्होंने कहा कि थाना हो, ब्लॉक हो, अंचल हो, हम लोग उसके लिए जाएंगे, करेंगे। यह नगर पंचायत का काम नहीं है। थाना का काम है विधि व्यवस्था कायम रखना, अंचल का काम है रेवेन्यू संबंधी, भू राजस्व संबंधी काम करना है, और प्रखंड का काम है विकास करना। हर पदाधिकारी, हर क्षेत्र अपने अपने क्षेत्र में काम करेंगे। हाँ, एक जनप्रतिनिधि, एक अध्यक्ष के नाते इन्हें पैनी नज़र रखनी है उन सब चीज़ों पर भी। सबसे पहले इन्होंने जो कहा सब्जी मंडी के बारे में, प्रायः उसमें गरीब वर्ग के लोग हैं। तीनों मौसम में किसी मौसम में उन्हें सुख नहीं मिलता है, लेकिन पेट की रोटी के चलते जेठ की दोपहरिया हो या बरसात हो या जाड़ा हो, अच्छे लोग जो सुखी लोग हैं घर में रजाई ते रहते हैं और वो आंचल ओढ़ के महिलाएं दिन भर सड़क पर सब्जी बेच करके पेट की आग को बुझाने के लिए वो बैठी रहती है। तो ज़्यादातर एक सब्जी मंडी के बारे में इन्होंने काका जी ने कहा, तो वजीरगंज में एक सब्जी मंडी की होना भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि गरीब वर्ग के लोग अस्थायी रूप से इन तीनों ऋतुओं के माने कहर से बच सके और अपनी रोजी रोटी कर सके, कमा सके।
पार्क की बात है, अभी तो बाद की बात है, सरकार कहाँ तक राजस्व देती है और क्या क्या है, तो उसमें योजना में तो है नगर पंचायत में पार्क भी होना चाहिए कि जहाँ के लोग जाके बैठें, अपना एंजॉय करें वहाँ और टहलने के लिए निकले, पार्क में लोग घूमें। अभी तो छोटी इकाई है ही, इकाई और बढ़ते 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 म्यूनसिपैलिटी हो जाए, उसके बाद और कुछ बहुत हो जाए तो आगे की बात है। लेकिन अभी तो प्रथम चरण है, प्रथम चरण में चुनाव होगा और जो क्षेत्र की आबादी के अनुसार से राशि भी आवंटित होगी। कुछ यहाँ कुछ नई चीज़ों को बनाना है, पहले तो उसे अपना एक कार्यालय होना चाहिए, तो कार्यालय वगैरह बनाना सरकार का काम है, ये लोग मिल के प्रस्ताव करेंगे इसको। लेकिन सबसे पहले है कि पार्क और ये जो सब्जी मंडी की बात जो काका जी ने उठाई है वो बिल्कुल सही है। अगर इनके चुनाव जीत जाने के बाद अगर एक सब्जी मंडी का निर्माण हो जाता है तो उसमें बहुत से गरीबों का तरान हो जाएगा।
बिल्कुल, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन अब हम लोग चलते चलते जाना चाहेंगे, काका अपने नगर पंचायत वासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं अशोक जी नगरवासियों को संदेश देना चाहता हूं कि आप लोग अभी अधिसूचना जारी होना बाकी है और आप लोग शांति प्रिय होकर स्वच्छ मतदान, जब भी नगर पंचायत की अधिसूचना जारी हो और जब आपका तिथि निर्धारित हो, स्वच्छ और शांतिपूर्वक आप मतदान देकर अपना परिचय देंगे, ताकि एक संदेश जाएगा कि नहीं, बिहार सरकार में एक नगर पंचायत वजीरगंज था जो शांतिपूर्ण मतदान हुआ और अच्छे प्रतिनिधि का चुनाव किया गया, जो कि कार्य करने में कुशल पूर्वक कार्य करे। और आपके पास अशोक जी एक चीज और जानकारी देना चाहेंगे।
बिल्कुल।
आपका वजीरगंज नगर पंचायत ऐसा नगर पंचायत रहेगा जिसमें आपके यहाँ जिला परिषद का काफी जमीन हुआ करता है, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का। आपका बस स्टैंड का दिक्कत, सब्जी मंडी का दिक्कत अभी GAYA में चले जाइए, चाहे और जगह जहां भी नगर बनाया हुआ है, बहुत सारा दुकान डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के तहत आवंटन किया गया। आपका वजीरगंज नगर पंचायत जो है सो यहाँ बिहार सरकार की भूमि बहुत ही काफ़ी है, जिसमें हम लोग सारा प्रारूप बैठकर मिलजुल कर सब लोग जनता के साथ सहयोग कर ऐसे करेंगे जो कि आपका रिकॉर्ड स्थापित होगा और काफी सराहनीय होगा। आपका जिला जो है सो कहेगा कि नहीं, कोई नगर पंचायत में नगर अध्यक्ष बना था जो हम लोग के साथ मिलजुल कर और जनता की कठिनाई को दूर कर दिया।
बिल्कुल, तो नगर पंचायत की कठिनाइयों को दूर करने के लिए काका आ रहे हैं। वजीरगंज का जो क्षेत्र है, नगर पंचायत का जो क्षेत्र है, उसमें भाग्य आजमाने के लिए, इस चुनावी भाग आजमाने के लिए जो जनता इन्हें मौका दे रही है, उस मौके की तलाश को लेकर काका आएंगे और वजीरगंज को चकाचक बनाने का जो सपना है उनका, वो सपन भी वो पूरा करेंगे। तो इस चर्चा को हम यहीं पे अब विराम देंगे और अपने मेहमान को यहीं पे हम कहेंगे thank you sir, all the best wishes.
Thank you, thank you.
धन्यवाद।
Thank you, all the best wishes.